जिंदगी एक कुरुक्षेत्र है और हमेशा इसमें कोई ना कोई लड़ाई लगी रहती है। सफल या असफल वही इंसान होता है जो इस कुरुक्षेत्र में भाग लेता है और आप उसी के सदस्य हो। आपने भाग लिया, किसी ने जो है विजय पाया, किसी ने पराजय पाया, लेकिन दोनों इस रणभूमि से कुछ ना कुछ लेकर गया। एक ने एक्सपीरियंस ली, एक ने विजय लिया। आपका रिजल्ट हुआ है, आपको अपार बधाई। आगे के जितनी सारी प्रोसेस है उसमें आप उत्तीर्ण होके हमारी तरफ से बेस्ट विशेष, और जिनका रिजल्ट नहीं हुआ है उनको भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा और उनको भी उनके फ्यूचर के लिए ऑल द बेस्ट. भगवान उनको जो है पेशेंस दे और साथ साथ आगे तैयारी करने के लिए उनको मनोबल दे। अब यूपी पुलिस कांस्टेबल साठ हजार दो सौ चौवालीस फाइनली इसका रिजल्ट आ चुका है। आपका ढाई गुना के आसपास रिजल्ट, लगभग तीन गुना के आसपास रिजल्ट है। अब जिस हिसाब से ये लोग समय सेट किए हैं, कट ऑफ दिए हैं, अब हमको नहीं लगता इसके बाद रिवाइज रिजल्ट आएगा। फिर भी एक एक्सपेक्टेशन रखा जा सकता है कि 10 से बारह हजार लड़कों का फिर से रिवाइज रिजल्ट आ जाए, लेकिन 100% नहीं कहा जा सकता क्योंकि ऑलरेडी ये लोग ढाई गुना प्लस रिजल्ट को दे चुके हैं। कट ऑफ आपका कुछ इस प्रकार से रहा है। ये नंबर्स जो आपको देखने को मिल रहे हैं ये टोटली नॉर्मलाइज नंबर है। इसमें रॉ मार्क्स कुछ और है, नॉर्मलाइज मार्क्स कुछ और है। अब आने वाले कुछ ही दिनों में जिनका रिजल्ट हुआ है, जिनका रिजल्ट नहीं हुआ है, सभी लोग अपना रॉ मार्क्स, नॉर्मलाइज मार्क्स दोनों डाउनलोड करके देख पाएंगे। दो चार दिन के ही अंदर में आप देख पाइएगा। इसके साथ साथ आपको पीडीएफ प्रोवाइड किया गया है आपके registration number, roll number wise. जो जो लड़के डीवी में शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, अड़तालीस सौ पेज के आसपास जो है आपके पास ये पीडीएफ है। आप हमारे Telegram पे जुड़िए, जिनका भी रिजल्ट हुआ है नहीं हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Telegram चैनल पे जुड़िए, वहां से आपको फ्यूचर में सारे फ्रीक्वेंट अपडेट मिलते रहेंगे। और आपका हमारा साथ बहुत जरूरी है आज और अभी से। किसी टीचर को आपकी आवश्यकता नहीं है आज से, आज से उसकी आवश्यकता है जो आपको प्रॉपर गाइड कर सके। अब यूपी पुलिस कांस्टेबल कट ऑफ देख के नहीं लग रहा कि उतना वास्ट कट ऑफ गया है। पेपर ऑफ लेवल भी हाई था। कट ऑफ मतलब 100 के अराउंड में जो लड़के क्वेश्चन बना दिए हैं उनका लगभग रिजल्ट हो गया है 100 105 के आसपास। अब 150 में 100 105 क्वेश्चन बनाना कोई बड़ी बात नहीं है, ज्यादा संख्या भी नहीं हुआ। 70% के अराउंड जो है हार्डली आपका क्वेश्चन जो लड़के बना दिए हैं उनका रिजल्ट हो गया है। अब देख सकते हो यूआर का कट ऑफ, ये मेल कैंडिडेट का है, ये फीमेल का है, ठीक। अब यूआर का जो कट ऑफ है आपका यहाँ पे देख सकते हो, यूआर का कट ऑफ मात्र 214 गया है, मतलब कि 107 क्वेश्चन सही अगर क्वेश्चन से देखें तो, तो 103 102 के आसपास जो क्वेश्चन सही किए होंगे ना उनका ये रिजल्ट आपको देखने को मिल रहा है। नॉर्मलाइज नंबर है ये, जो आपको एक सौ चौ-, दो सौ चौदह दशमलव कुछ कुछ है, ये नॉर्मलाइज नंबर है, हमने सीधा सीधा लिखा है, ठीक। वहीं यूआर फीमेल का देखोगे 203 गया है, मतलब मेल से ज़्यादा अंतर नहीं है। ये भी अंठानवे, संतानवे, निन्यानवे के आसपास जो महिलाएं क्वेश्चन सही की है यूआर वाली, इनका हो गया है। ईडब्ल्यूएस एक सौ सत्तासी, यहाँ एक सौ अस्सी, वही देख सकते हो। मतलब कि ये सारे से सारे जो है नॉर्मलाइज नंबर्स हैं। और हमने Cutoff में बताया था कि डेढ़ सौ नंबर लाने वाले भी सिलेक्ट होंगे। और देख सकते हो यहाँ एसटी कैटेगरी में मेल कैंडिडेट डेढ़ सौ नंबर लाने वाला भी सिलेक्ट हुआ है और यहाँ भी एक सौ छत्तीस नंबर लाने वाली महिलाएं सिलेक्ट हुए हैं। बाकी जो फ्रीडम फाइटर है पचहत्तर नंबर आ गया है सिलेक्ट, मतलब कि ये एग्जाम में बैठ गए हैं, इनका हो गया है। और एक्स आर्मी मैन ये भी जो है 55 ला के सिलेक्ट हो गए हैं। कुछ इस प्रकार से आपका Cutoff है। ओबीसी एक सौ अंठानवे, ये भी यूआर के आसपास ही देखने को मिल रहा है। एससी एक सौ अठहत्तर, वहाँ ये भी जो है ओबीसी 189। कुछ इस प्रकार से Cutoff है। Cutoff काफी बढ़िया, मतलब ये कहा नहीं जा सकता बहुत हाई लेवल का Cutoff सेट नहीं किया गया है, नॉर्मल बेसिस पे Cutoff सेट किया गया है। अब इसके बाद जब रिवाइज रिजल्ट आएगा ना, तो रिवाइज रिजल्ट आएगा तो अगर हम यूआर की बात करें तो जो मेल कैंडिडेट होंगे अगर 200 के आसपास क्वेश्चन सही किए होंगे, दो सौ, दो सौ एक दो, तो उनका रिजल्ट हो जाएगा रिवाइज रिजल्ट में। अब जब आपका जो आपका जब रिजल्ट डाउनलोड होने लगेगा तो आपको ये सारी चीजें मिल जाएगी। बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो दो सौ तेरह दशमलव आठ नौ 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 नंबर भी लाके उनका सिलेक्शन नहीं हुआ होगा, तो उनका भी चांसेज है रिवाइज रिजल्ट में, है ना। तो ये तो हो गया आपके Cutoff से रिलेटेड। अब बात करें कि आपकी फिजिकल, पीईटी, पीएसटी वगैरह सब कब होगी, तो आप देखे होंगे पहले भी ये सारी चीज पता चल गई होगी। दिसंबर के तृतीय सप्ताह में आपकी डीवी पीएसटी स्टार्ट होगी, दिसंबर के तृतीय सप्ताह से एक मंथ ये चलेगी। फिर जनवरी के तृतीय सप्ताह से आपकी पीईटी फिजिकल एलिजिबिलिटी टेस्ट, मतलब फिजिकल आपकी स्टार्ट होगी। अब एक मंथ आपकी डीवी चलेगी, फिर उसके बाद से एक मंथ के आसपास आपकी पीईटी भी चलेगी, फिजिकल भी चलेगी। ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी और इससे रिलेटेड भी आपको बहुत जल्द नोटिस दे दिया जाएगा। अब आपके पास अगर देखा जाए तो डीवी के लिए अगर दिसंबर का तृतीय सप्ताह तो एक मंथ का आपके आपके पास समय है और एक मंथ आपके जो है पीईटी के लिए समय है, तो मतलब दो मंथ आपके पास समय है फिजिकल के लिए, दो मंथ। तब जिनका रिजल्ट हो गया है तो उनको तो सोचना ही नहीं है, वे आज और अभी से फिजिकल स्टार्ट कर दे स्टेप बाय स्टेप। खैर मैंने फिजिकल से रिलेटेड वीडियो बनाया है तो उसमें आपको सारी चीजें मिल जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िए, और भी मैं इंटरव्यू आपको लाने वाला हूं जो आपके आईटीआई पीटीआई आपके फिजिकल कराएंगे उनका मैं इंटरव्यू लाऊंगा, कैसे क्या करना होता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़िए, बिल्कुल ग्राउंड स्तर से सारी चीजें आपको बताई जाएगी। ठीक, अब जितने ये लड़के सेलेक्ट हुए हैं सबको जो है प्रॉपर विजिलेंस सुपरविजन दिया जाएगा, कैसे क्या करना है आने वाले समय में और कब क्या देखने को मिलेगा, ये सारी चीजें आपको इस चैनल के माध्यम से और Telegram के माध्यम से तो मिलता ही रहेगा। ठीक है बाबू, तो कट ऑफ ये रहा और आपकी जो है सारी कुछ जो है बता दी गई है। Normalisation भी मैंने बता दिया। अब आप पूछोगे कि शिफ्ट में कितना Normalisation मिला है, अब इसके बारे में आप ना ही पूछो तो ज़्यादा बेटर है। आपका आंसर डाउनलोड होगा, आप देख लेना। आप अपने गुरु भाइयों से, अपने आसपास जो एग्जाम दिए हैं उनसे पूछ लेना तुम्हारा कितना नंबर आया, तुम्हारा कितना नंबर आया, आपको पता चल जाएगा। ऐसे एक प्रॉपर जब सबका आंसर डाउनलोड होने लगेगा, जब सब लोग अपना नंबर्स चेक करने लगेंगे, तब जो है आपको एक प्रॉपर वीडियो दिया जाएगा कि किस शिफ्ट को कितना ज़्यादा फायदा हुआ है, तीस तारीख को ज़्यादा फायदा हुआ है कि चौबीस तारीख को ज़्यादा फायदा हुआ है। कि यूपीएसआई छः हज़ार प्लस वैकेंसी आने वाली है, कांस्टेबल भी पचास हज़ार के राउंड में वैकेंसी आने वाली है। यही है कि थोड़ा सा समय देना होगा, लेकिन वैकेंसी आपको फ्यूचर में देखने को मिलेगी। अपना नंबर जरूर शेयर करिए, कैटेगरी वाइज बताइए क्या कितना नंबर है आपका और कितना आपके आंसर की में सही हो रहे थे।